Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। आज हम जो लेकर आए हैं वो है आपकी क्लास क्लास ट्वेल्थ की हिंदी कोर की जो अनुपूरक पुस्तिका है vitan 2, उसका है चौथा अध्याय हमारा diary ke panne. ये लिखा है एन फ्रैंक द्वारा। ये जो है ये एक डायरी थी जो एक छोटी सी लड़की ने लिखी थी जब द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान यहूदियों पर नाजियों का बहुत ज़्यादा अत्याचार हो रहा था। उन्हें पकड़ पकड़ के उनके ऊपर अत्याचार किया जाता था, उन्हें यातना गृह में रखा जाता था। तो उनसे छिपने के लिए ये यहूदी बहुत दिन तक अज्ञातवास में रहते थे, कहीं छिप के रहते थे। तो ये उसी की कहानी है जो एन फ्रैंक ने हमारे सामने रखा है। तो इस डायरी के जो पन्ने हैं, ये चैप्टर हम पूरी तरीके से पूरा डिटेल एक्सप्लेनेशन में पढ़ भी चुके हैं और इसके एनसीईआरटी सॉल्यूशंस भी कर चुके हैं। तो जो आज हम कर रहे हैं वो है आपकी क्लास जो है ट्वेल्थ, उसका कंप्लीट चैप्टर रिवीजन हम करा रहे हैं। तो उसी के सीरीज़ में ये हमारा चल रहा है कि मतलब हम क्विक रिवीजन करेंगे इस चैप्टर का और साथ ही कुछ क्वेश्चन आंसर्स भी देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। ये चैप्टर एक्चुअल में बहुत ही लंबा था, बहुत ज़्यादा, क्योंकि डायरी थी, पर डे लिखी गई, किस तरीके से थी, हमने उसको पढ़ा था। अब उसी को हम थोड़ा सा शॉर्ट वर्जन में फटाफट आपके लिए जो मेन मेन पॉइंट्स हैं वो हम यहाँ पर समझाएंगे। तो क्या दिया है, एन फ्रैंक की डायरी, एन फ्रैंक द्वारा रचित डायरी विधा को एक सशक्त कृति है। यह डायरी द्वितीय विश्व युद्ध के समय यहूदियों पर ढाए गए जुल्मों और मानसिक यातनाओं का जीवंत दस्तावेज है। तो ये जो लिखा गया है डायरी एक्चुअल विधा जो है, आप अगर देखेंगे तो आप लोगों ने बहुत से इससे पहले भी यात्रा वृत्तांत भी पढ़े हैं। तो यात्रा वृत्तांत मोस्टली डायरी विधा में ही लिखे जाते हैं, लेकिन एक्चुअल में डायरी की क्या विधा होती है वो एन फ्रैंक की डायरी से ही हमें पता चलता है। तो ये बहुत ही सशक्त दस्तावेज है, बहुत ही एकदम एक्चुअल जो विधा है उसमें निकल कर आई है। और ये द्वितीय विश्व के दौरान जो कुछ भी नाजियों द्वारा यहूदियों पर किया गया उसका कोई भी दस्तावेज कहीं नहीं है। यातना गृह तो हैं बहुत सारे, लेकिन उनके ऊपर क्या-क्या होता था, कैसे कैसे वो लोग रहते थे, ऐसा कोई भी प्रमाण नहीं है। लेकिन इस डायरी के ज़रिए एक बहुत ही वास्तविक प्रमाण जो है निकल कर सामने आया था। यहूदी समुदाय ऐसा समुदाय था जिसे द्वितीय विश्व युद्ध में सबसे ज्यादा कष्ट उठाने पड़े। उन्हें गुप्त तहखानों में लंबे लंबे अरसे तक गुजर बसर करना पड़ा। यहाँ उन्हें भूख, गरीबी, बीमारी, शारीरिक एवं मानसिक पीड़ाओं को सहते हुए पशुओं जैसा जीवन जीना पड़ा। जर्मनी के नाजियों के शिकंजे में फंसकर उन्हें अनेक अमानवीय यातनाओं से दो चार होना पड़ा। तो इनसे नाजियों से बचने के लिए जो जीवन जी रहे थे वो तो अमानवीय था, क्योंकि कहाँ पे रहना पड़ रहा, किस हालात में रहना पड़ रहा, बीमारी हो, भूख हो, गरीबी हो, बरसात, ठंड, हर एक चीज को वो लोग सह कर रहे थे। और अगर वो नाजियों द्वारा पकड़ लिए जाते थे तो भी उन पर ऐसी यातनाएं होती थी जिसको सहन करना बहुत ही मुश्किल होता था।
एन फ्रैंक की डायरी दो यहूदी परिवारों के अज्ञातवास की व्यथा कथा है। यानी कि जो डायरी है उसमें दो परिवार गए थे अज्ञातवास में, उनकी कथा यहाँ पर बयान है। एक था फ्रैंक का परिवार, यानी एन फ्रैंक का परिवार ही, जिसमें माता पिता और उनकी दो बेटियां मार्गरेट और एन थी। तो एन की एक सिस्टर थी मार्गरेट, वो थी, उसके मम्मी पापा थे और एन थे। ये एक परिवार में थे। मार्गरेट की उम्र 16 साल और एन की आयु 13 साल की थी। उसके साथ दूसरा परिवार था वानदान दंपत्ति, उनका 16 वर्षीय बेटा पीटर था। तो ये तीन लोग थे दूसरे परिवार में। वानदान परिवार था जिनका एक 16 वर्षीय का बे, 16 वर्षीय बेटा पीटर भी था। उनके साथ आठवां व्यक्ति था मिस्टर डसेल। एक और व्यक्ति था कौन? मिस्टर डसेल। इस आठ सदस्यीय परिवार की फ्रैंक साहब के कार्यालय में काम करने वाले ईसाई कर्मचारियों ने मानवीय स्तर पर मदद की। तो अब फ्रैंक यानी कि एन फ्रैंक के जो पिता थे वो जिस परिवार में काम करते थे उन लोगों ने उनकी काफी मदद करी थी इस अज्ञातवास में रहने के लिए। एन ने इसी अज्ञातवास को कलमबद्ध किया है। इस डायरी में भय, आतंक, बीमारी, भूख, प्यास, मानवीय संवेदनाएं, प्रेम, घृणा, हवाई हमले का डर, पकड़े जाने का भय, बढ़ती उम्र की तकलीफें, सपने, कल्पनाएं, बाहरी दुनिया से डरने की पीड़ा, मानसिक एवं शारीरिक आवश्यकताएं, हंसी मजाक, युद्ध की पीड़ा और अकेलेपन का दर्द, सब कुछ लिपिबद्ध है। यानी कि एक हम बोलते हैं एक जीवन भर का, जिस उस डायरी में हम देखेंगे तो सभी के जीवन भर की जितनी व्यथाएं होती हैं वो सभी वहां पर थी। यह पीड़ाजन्य स्थितियों को दर्ज करती डायरी 2 जून 1942 से शुरू होकर 1 अगस्त 1944 के बीच लिखी गई। तो अब देखिए 2 जून 1942 से शुरू हुई और 1 अगस्त 1944 के बीच लिखी गई। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि दो साल से थोड़ा सा ज्यादा के बीच के समय को इस डायरी के अंदर व्यक्त किया गया है। अब डायरी आप सभी जानते हैं कि डायरी जो लिखी जाती है वो डेट वाइज लिखी जाती है। तो ये डेट वाइज ही है। देखिए सबसे पहले हमने कहाँ से शुरू करी है, 4 अगस्त 1944 से। 4 अगस्त 1944 को किसी व्यक्ति की सूचना पर इन आठों लोगों को पकड़ लिया गया। अब क्या था, चार जून एक जून 1944 तक की डायरी है। अब उसके आगे क्या हुआ, क्यों नहीं है डायरी, तो इसका रीजन क्या था कि 4 अगस्त 1944 यानी कि 1 अगस्त तक एन ने डायरी लिखी और 4 अगस्त को किसी व्यक्ति की सूचना पर इन आठों लोगों को पकड़ लिया जाता है। सौभाग्य से यह डायरी पुलिस के हत्थे नहीं चढ़ी, वरना तो यह डायरी कहीं गुम होकर रह जाती। 1945 में एन की असमय मृत्यु के पश्चात उनके पिता ओरो फ्रैंक ने इसे 1947 में प्रकाशित करवाया। अब क्या हुआ, जब 4 अगस्त 1944 को इन, ये सारा पूरा परिवार पकड़ लिया गया, यातना गृह में रखा गया। एन की मृत्यु क्या कैसे हुई नहीं पता, बस इतना पता है कि 1945 में उसकी मृत्यु हो गई थी।
उसके बाद इन आठों सदस्य जितने पकड़े गए थे इनमें सिर्फ अकेले जीवित फ्रैंक के पिता बचे थे, यानी कि एन के जो पिता थे सिर्फ वो बचे थे। वो वहाँ से आज़ाद हुए, उन्होंने अपनी बेटी की डायरी को खोजा और उसको छपवाया। वो कब करवाया था? 1947 में प्रकाशित कराया, यानी कि 1947 में उसको छपवाया। एन ने ये डायरी चिट्ठियों के माध्यम से लिखी थी। ये चिट्ठियां एन के उपहार के रूप में मिली थी। तो कहने का मतलब क्या है, जैसे हम किसी को चिट्ठी लिखते हैं उस तरीके से उसने ये डायरी लिखी थी। एन की ये डायरी किकी को संबोधित की गई थी। तो किकी कौन थी? उनकी गुड़िया थी, उसको उन्होंने ये संबोधित किया था। जैसे वो बोले अपनी गुड़िया को सारी चिट्ठियां लिख रहे हैं। 8 जुलाई 1942 दिन बुधवार। अब अब डायरी शुरू हो रही है जो एन ने लिखी है, ठीक है। तो वो कहाँ से शुरू हो रही है? 8 जुलाई 1942 दिन बुधवार। अपनी प्यारी किकी को संबोधित करके लिखी चिट्ठी में एन बताती हैं कि वह रविवार की दोपहर थी। मैं बालकनी में धूप से अलसाई सी बैठी थी, इसलिए मुझे दरवाजे की घंटी की आवाज़ सुनाई दी। वहां मेरी बड़ी बहन मार्गरेट थी। तो अब ये देखिए, आप कंफ्यूज नहीं होइएगा, लिखी बुधवार को गई है लेकिन बात हो रही है रविवार की, यानी कि ये घटना घट चुकी है। ओके, घटना घट चुकी है, यानी संडे को हो चुका है और वो घटना को कब लिख रही है? वो वेडनेसडे को लिख रही है। संडे को घटना घटी है और एन वो डायरी कब लिख रही है? वेडनेसडे को। तो इसलिए कंफ्यूज नहीं होएगा कि बुधवार को बोला जा रहा है और नीचे रविवार दिया गया है, ये कारण है। तो वो संडे था, वो आराम से बैठी हुई थी और बैठने के कारण क्या हुआ, उन दरवाजे की घंटी बजी, वो गई, देखा तो वहां पर उनकी बड़ी बहन मार्गरेट थी। वह गुस्से में दिख रही थी क्योंकि युद्ध के दिनों में पापा को एएसएस के बुलावे का नोटिस मिला था। माँ उस समय पापा के बिजनेस पार्टनर मिस्टर वानदान को देखने गई हुई थी। यह सुनकर मैं हैरान रह गई। यह सब कोई यह सब कोई जानता है कि ये एएसएस के बुलाने का अर्थ है यातना और बंद कोठरियां, परंतु हम सभी इस बात के लिए राजी नहीं थे कि पापा कोठरी में यातनाएं सहें। तो ये क्या हुआ, नाजियों द्वारा उन्हें बुलावा दिया गया था, एएस जो उनकी सेना थी उनके द्वारा उसके एन के पापा को वहां पर बुलाया गया था। और बुलाने का मतलब था कि वहां पर टॉर्चर किया जाएगा, उन्हें बंद करके रखा जाएगा। अब मतलब ये सब कुछ जो शुरू होने वाला था, इस चीज़ के लिए उनका पूरा परिवार तैयार नहीं था। कोई नहीं चाहता था कि किसी, भाई कोई भी होगा, हम भी होंगे, हम भी नहीं चाहेंगे हमारे पापा का साथ ऐसा हो। तो सब यही चाह रहे थे हमारे परिवार के किसी सदस्य के साथ ऐसा हो, हम नहीं चाहते। तो कोई ऐसा नहीं चाहता था।
इसीलिए हम सभी ने निर्णय लिया कि सभी पापा के कार्यालय और उससे सटे गोदाम में अज्ञातवासी रूप में रहेंगे। इसलिए हम सबने अपने दैनिक जीवन की ज़रूरतों के लिए आवश्यक सामान थैलों में भरा और पापा के कार्यालय के कमरों में रहने लगे। वहां चारों ओर अव्यवस्था तथा फाइलें और अलमारियों का साम्राज्य था। थोड़ा बहुत ठीक करके हम सब वहां हंसी मजाक, रूठना मनाना, जोक सुनना सुनाना और बहसों आदि में समय व्यतीत करने लगे। दिन का उजाला हमारे लिए दूर की बात थी, रात के अंधेरे में दिन कटते थे। वहां एक एक सप्ताह के लिए बिजली गुल हो जाती थी, चार बजते ही अंधेरा छा जाता था। तो अब ये क्या हुआ कि ये हुआ कि भाई एएसएस का आया है बुलावा, तो हम नहीं चाहते कि पापा वहाँ जाएं। तो इन सभी ने क्या किया कि हम सभी छिप कर रहेंगे। और ये छिपने की जगह थी फ्रैंक का दफ्तर, यानी कि उनके पापा का दफ्तर, और उससे लगा हुआ एक गोडाउन। इन लोगों ने सभी अपना ज़रूरत का सामान थैलों में भरा और वहाँ जाकर रहने लगे। चूँकि वो एक दफ्तर था तो वहाँ जाहिर सी बात है चारों तरफ कबर्ड्स हैं, फाइलें हैं, सब अस्त व्यस्त था। ये लोग ठीक किया, इन लोगों ने रहना शुरू किया। हंसी मजाक ऐसे ही दिन बीतने लगे। अब वहाँ की व्यवस्था क्या थी, आपको दिन का उजाला नहीं लेना था, मतलब जो थे वहाँ पे हमेशा पर्दे लगा के रखने थे ताकि बाहर से कोई उन्हें देख ना सके कि यहाँ पर कोई रहता है। तो हमेशा अंधेरे में रहना होता था, कोई उजाला नहीं। हम घर के अंदर लाइट भी नहीं जला सकते थे, लाइट जलेगी तो बाहर वालों को पता चल जाएगा कि यहाँ कोई रह रहा है, तो फिर वो अज्ञातवास का मतलब नहीं था। मतलब वहाँ पर बिजली भी जाती थी तो एक एक हफ्ते के लिए भी लाइट चली जाया करती थी। मतलब दिन ऐसे बीत रहे थे कि सिर्फ अंधेरे अंधेरे, रात ही रात थी, दिन कहीं होती ही नहीं थी, क्योंकि दिन का उजाला देखना ही नसीब नहीं होता था। यह समय हम उल जलूल की हरकतें करते गुजारते थे। हम पहेलियां बुझाते, अंधेरे में व्यायाम करते, अंग्रेजी और फ्रेंच में बातचीत करते तथा किताबों की समीक्षा किया करते। अब मैंने समय गुजारने का एक नया तरीका ढूंढ निकाला है। मैंने दूरबीन लगाकर पड़ोसियों के रोशनी वाले कमरों में झांकना शुरू किया। दिन में पर्दे नहीं हटा सकते, परंतु रात के अंधेरे में पर्दे हटा दिए जाते थे। हमारे पड़ोसी बड़े दिलचस्प लोग थे। जब मैंने अपने पड़ोसियों को दूरबीन से देखा तो पाया कि कोई खाना खा रहा है, कोई फिल्म बना रहा था, तो सामने वाले घर में एक दंत चिकित्सक एक सहमी हुई बुढ़िया के दांतों से जूझ रहा है। तो अब यहाँ पर क्या हुआ कि अब जैसे हमेशा अंधेरे में समय गुजारना है, जैसे भी गुजारना है, तो अब उसमें उलझलूल हरकतें होंगी, भाई एक दूसरे से फ्रेंच में अंग्रेजी में बात करना है, व्यायाम करना है कि भाई हम ज़्यादा फिजिकल एक्टिविटी नहीं हो सकती तो भाई व्यायाम ही करो। इसी तरीके से दिन गुजर रहे थे। अब एन ने सोचा कि क्यों ना इसके लिए हम एक नया तरीका सोचें उसने करने के लिए। तो एन ने क्या किया, दूरबीन लगाकर पड़ोसियों को देखने शुरू किया। दिन में तो पर्दे नहीं हटा सकते थे, रात में जब पूरा अंधेरा हो जाता तो उस समय हल्के से पर्दे हटाए जा सकते थे। पर्दे हटाकर दूरबीन लगाकर अगल बगल देखना शुरू किया तो उन्होंने देखा कि बगल में एक डेंटिस्ट रहता था, वो बुढ़िया के एक लेडी के, ओल्ड लेडी थी, उसके दांतों से कुछ कर रहा होगा, वो देखा। पड़ोसियों को उन्होंने देखना, मतलब थोड़ा जिस कहते हैं ना टाइम पास करना, वो सब चीज़ें उसने करनी शुरू कर दी। मिस्टर डसेल बच्चों के साथ खूब आनंद पूर्वक रहते थे।
जो आठवां सदस्य था ना मिस्टर डसेल, वो, और उन्हें खूब प्यार करते थे। वे एक अनुशासन प्रिय व्यक्ति थे और अनुशासन पर लंबे लंबे भाषण दिया करते थे। ये भाषण उबाऊ और नींद लाने वाले होते थे। मैं उनके भाषणों को केवल सुनने का अभिनय किया करती थी। मेरी इन सभी बातों को मम्मी को बताया करते और मम्मी मुझे खूब डांटा करती थी। फिर मुझसे मिसेज वान अपने पास बुलाया करती थी। यह बात एन ने किकी को शनिवार 26 नवंबर 1942 की चिट्ठी में लिखा। तो अब क्या हुआ, जो मिस्टर डसेल थे वो काफ़ी अच्छे स्वभाव के थे, क्योंकि बच्चे थे वही वहाँ पे, मार्गरेट थी, एन थी, पीटर थे, तो ये सभी जो थे ये आपस में मिलजुल के रहा करते थे। ये तीन बच्चे थे तो डसेल इनके साथ बड़े अच्छे से रहा करते थे, लेकिन वो बहुत अनुशासन प्रिय व्यक्ति थे तो उन पे भाषण भी बहुत दिया करते थे। ऐसे भाषण पे एन को नींद आने लगती थी। अब जब नींद आने वाला कंडीशन होती थी तो भाई ये डसेल जो है वो एन की मम्मी को बता देती थी कि भाई ये ऐसा काम करती है एन, तो उसको डांट पड़ती। डांट से बचाने के लिए मिसेस वानदान उन्हें अपने पास बुला लिया करती थी। तो ये सारी बात एन ने किकी को चिट्ठी में लिखी, 26 नवंबर 1942 की चिट्ठी में ये बात लिखी थी। अब आते हैं शुक्रवार उन्नीस सौ उन्नीस मार्च उन्नीस सौ तिरालीस, ठीक है, कि चिट्ठी में किकी को एन लिखती है, हमें यह सुनकर निराशा हुई कि टर्की अभी युद्ध में शामिल नहीं हुआ है। तो द्वितीय विश्व युद्ध जो चल रहा था उसमें टर्की अभी शामिल नहीं हुआ है, इस चीज की निराशा थी एन को। यह भी खबर थी कि एक केंद्रीय मंत्री का बयान आया है कि जल्द ही टर्की यह तटस्थता खत्म कर देगा और अखबार बेचने वाला चिल्ला रहा था टर्की इंग्लैंड के पक्ष में है, और भी अनेक उत्साहवर्धक अफवाहें सुनने को मिल रही थी। तो अब ये हुआ कि एक मंत्री, उन्होंने ये भी बताया कि टर्की जो तटस्थता है, यानी कि वो किसी भी पक्ष में नहीं था, वो अकेला था, वो किसी भी पक्ष में नहीं आ रहा था द्वितीय विश्व युद्ध में। तो बाद में ये आया कि उन्होंने बोला कि एक अखबार वाला चिल्ला रहा था कि टर्की जो है वो अंग्रेजों के पक्ष में आ जाएगा। इसके अलावा भी बहुत सी अफवाहें सुनने में आ रही थी। हजार गिल्डर के नोट अवैध मुद्रा घोषित कर दिए जाएंगे। तो हजार गिल्डर का जो जैसे आ, वो होता है ना, नोटबंदी होती है, उस तरीके से हजार गिल्डर का जो नोट होगा उसको अवैध घोषित कर दिया जाएगा, यानी कि वो अब नहीं चलेगा। तो इससे क्या होगा, आ, काला धंधा करने वालों के लिए यह एक बड़ा झटका था। ये लोग अब भूमिगत हो गए थे। 500 गिल्डर के नोट भी अब बेकार हो गए थे। मार्गरेट मिस्टर डसेल की डच अध्यापिका बन गई थी। तो अब क्या था, जो लोग अंडरग्राउंड हुए थे वो बड़े बड़े नोट लेकर हुए थे, भाई वो भी अंडरग्राउंड हुए तो उनके पास कुछ मनी होना चाहिए, तो वो लोग 500 गिल्डर का और 1000 गिल्डर का नोट लेकर हुए थे। अब इससे क्या हुआ कि अब उन लोगों के पास वो जो अवैध घोषित किए गए तो अब उन लोगों के पास पैसे नहीं बचे थे, तो ये भी एक चिंता का विषय था। अब क्या हुआ, मार्गरेट जो है मिस्टर डसेल को अध्यापिका डच पढ़ाने लगी थी, वह उनके पत्र ठीक किया करती थी। पापा के मना करने के बाद मार्गरेट ने यह कार्य बंद कर दिया। फिर एन फ्रैंक के पापा ने मना किया, मार्गरेट तुम्हें ये काम नहीं करना है कि उनको आप डच सिखाइए, तो मार्गरेट ने ये काम बंद कर दिया।
परंतु मुझे फिर लगने लगा कि वह मिस्टर डसेल की चिट्ठियां लिखना फिर शुरू कर रही थी। एन को लगा कि शायद वो पापा के मना करने के बाद बंद तो किया, लेकिन फिर से वो ये कार्य शुरू कर रही है। मिस्टर हिटलर को घायल सैनिकों से बातचीत हमने रेडियो के माध्यम से सुनी। तो हिटलर के जो सैनिक घायल हुए थे वो उनसे मिलने के लिए अस्पताल गया था, तो उनकी बातचीत को रेडियो के माध्यम से प्रसारित किया गया था, जिसे एन ने सुना। यह एक करुणाजनक अनुभव था। एन किकी को लिखी एक चिट्ठी में जिक्र करती है, मुझे पिछले सप्ताहों में परिवार के वृक्षों और वंशावली तालिकाओं में खासी रुचि हो गई है। तो अब कुछ समय नहीं था तो उसने अपनी पूरी वंशावली देखनी शुरू कर दी। अपने परिवार की या और परिवारों की वंशावली देखना बनाना उसको इंटरेस्ट आने लगा था। यह काम करने में मैं इस नतीजे पर पहुंची कि एक बार तुम खोजना शुरू कर दो तो तुम्हें अतीत के गहरे और गहरे उतरना पड़ेगा। मेरे पास फिल्मी ये कलाकारों की तस्वीरों का एक अच्छा खासा संग्रह हो गया था। अब एन क्या बोलती है कि जो हमने अपना बनाना शुरू किया, वंशावली खोजनी शुरू करी, तो उसने कहा अगर हम खोजने पर उतर जाएं तो हम क्या नहीं खोज सकते हैं। तो उसने वही कहा कि हमने जब वंशावली बनानी शुरू करी और एक के बाद एक चीज़ें खोजनी शुरू करी तो मैं कहाँ से कहाँ तक चीज़ें खोजती हुई ले गई। मिस्टर कुलगर हर सोमवार मेरे लिए एक सिनेमा एंड थिएटर पत्रिका की प्रति अवश्य लाते थे। मिस्टर कुल कुलगर जो थे वो फ्रैंक के पिता जो हैं, एन फ्रैंक के जो पिता हैं, उनके फ्रेंड थे जो वहाँ हफ्ते में एक बार आया करते थे। तो उसके लिए एक सिनेमा की पत्रिका लेकर आते थे एन के लिए। मैं फिल्म के मुख्य नायक और नायिकाओं के नाम और समीक्षा फर्राटे से करती थी। जब मैं नई केस सज्जा बनाकर बाहर निकलती तो मुझे अंदेशा पहले से ही रहता कि लोग मुझे टोक टोक कर कहेंगे कि मैं फला फिल्म के स्टार की नकल कर रही हूँ। जब मैं ये कहती कि यह मेरा अपना आविष्कार है तो लोग मेरा मजाक करते। यहाँ तक कि मेरे हेयर स्टाइल का सवाल है, ये यह आधे घंटे से अधिक टिक नहीं पाता। मैं इससे बोर हो जाती और सबकी टिप्पणियां सुनते सुनते मेरे कान पकने लगते। मैं सीधे गुसल खाने में जाती और मेरे बाल फिर उलझकर घुंघराले हो जाते। तो अब क्या हुआ, जो मिस्टर कुलगज उसके लिए पत्रिका लाया करते थे उनको पढ़ती थी, उनकी समीक्षाएं किया करती थी जितने हुआ करते थे। अब इनको करने के बाद क्या होता था, जो है उनका हेयर स्टाइल है, उनका जो पहनावा है, उन सब चीज़ों की वो नकल करने लगी थी एन। तो अब हेयर स्टाइल बनाकर गई तो सब बाहर मजाक उड़ाते थे कि भाई तुम नकल कर रही हो, तो कहीं नहीं मेरा आविष्कार है, कोई मानता नहीं, हंसी करते सब चीज़ें। तो एन गुस्सा जाती और तुरंत ही वॉशरूम में जाके सारे अपने बाल जो है बिगाड़ दिया करती थी।
एन फ्रैंक बुधवार 28 जनवरी 1944। अब कब लिख रही है? 28 जनवरी 1944। अब ये ध्यान रखिएगा 1 अगस्त तक की ही डायरी लिखी गई है, 1 अगस्त 1944 तक की, और अब हम आ चुके हैं 28 जनवरी 1944 में। एक चिट्ठी के माध्यम से अपनी प्यारी गुड़िया किक्की को बताती है कि जॉन और मिस्टर क्लीमैन की अज्ञातवास में छुपे अथवा भूमिगत हुए थे। अब क्या इन्हीं के तरह कुछ और लोग भी भूमिगत हुए थे? वो लोग भी आ, क्या कहते हैं, अब क्या हुआ था, अब उनको भी खोजा जा रहा था। अब जितने लोग भी अंडरग्राउंड हुए थे वो, और नाजी उनको बुरी तरीके से खोज रहे थे। क्यों? क्योंकि उनको यातना गृह लेके आना चाहिए। अब जैसे यहाँ वानदान और फ्रैंक का परिवार था, उसी तरीके से मिस्टर क्लीमैन को भी खोजा जा रहा था, उनका परिवार भी अज्ञातवास में था। लोगों के बारे में कहना और सुनना अच्छा लगता था। हम सभी उनकी बातों को ध्यान से सुना करते थे। वह कहा करते थे कि हमें उन सबकी तकलीफों से हमदर्दी है जो गिरफ्तार हो गए, और उन लोगों की ये खुशी में हमारी खुशी है जो कैद से आज़ाद हो गए। तो अब कहने का तात्पर्य यहाँ था कि मिस्टर क्लीमैन जो है वो जब भी बताते बोलते तो ये चीज़ बताते थे कि जो लोग अज्ञातवास में पकड़ लिए गए उनको बहुत यातनाएं दी जाती थी, बहुत बुरी तरीके से तड़पाया जाता था, तो उनकी उनके लिए हमारी संवेदनाएं हैं। अगर वो छूट जाते हैं तो हम उनके लिए बहुत खुश हैं। तो ये सब चीज़ें उन्होंने भी बताई, अपनी डायरी में लिखी हैं। भूमिगत होना या अज्ञातवास चले जाना अब आम बात हो गई थी। मतलब आप समझ लीजिए नाजियों ने बहुत ही यहूदियों को पकड़ना शुरू कर दिया था, तो सभी अज्ञातवास होना, भूमिगत होना सभी ने शुरू कर दिया था। तो अब ये मतलब कहते हैं ना आम बात हो गई कि सब अब नाजियों से छुपने के लिए छुपे छुपे फिर रहे थे। कुछ लोग ऐसे भी हैं जो छुपे लोगों को वित्तीय सहायता पहुंचाते थे, मतलब जो लोग छुप गए हैं उन्हें हेल्प करना, भाई भोजन हो, कपड़ा हो, कुछ नहीं है तो पैसा है, तो वित्तीय सहायता का क्या मतलब होता है? पैसों के जरिए सहायता करना। ये बात हैरान कर देने वाली है कि ये लोग अपनी जान जोखिम में डालकर दूसरों की मदद करते हैं। इसमें सबसे बढ़िया उन लोगों का है जो आज तक हमारी मदद कर रहे हैं और हमें उम्मीद है कि हमें सुरक्षित किनारे तक ले जाएंगे। तो एन ये बोलती हैं कि बहुत ही बहादुरी का काम है कि जो लोग छुपे होते हैं, छुपे होते हैं ना, उनकी मदद करना, उनकी सहायता करना। तो आप कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, और मैं भी उन लोगों के साथ हूँ जो हमारी सहायता कर रहे हैं। वे प्रतिदिन ऊपर हमारे पास आकर कारोबार और राजनीति की बातें करते। वे हमारे जन्मदिनों पर फूल और उपहार लेकर आते। वे हमें हमेशा खुश रखने के लिए कोशिश करते रहते। वे सदैव अपनी बेहतरीन भावनाओं और प्यार से हमारे दिल को जीत लेते थे। अब क्या होता था, छुपे हुए हैं तो किसी का बर्थडे पड़ रहा है, कुछ है, भाई होता ना एक डिप्रेशन हावी हो जाता है। तो सभी लोग जो थे वो एक दूसरे को करते, या जो लोग उनकी मदद कर रहे थे, जॉन और मिस्टर क्लीमैन जो मदद भी कर रहे थे अज्ञातवास के दौरान, तो वो लोग इनके लिए उपहार लाते थे, इनको खुश करने की हर तरीके से कोशिश करते थे कि ताकि ये किसी तरीके से डिप्रेशन में ना जाए।
एन किकी को संबोधित करते हुए कहती है कि कैबिनेट मंत्री बाल्के स्टीन स्टीन ने लंदन से डच प्रसारण में कहा है कि युद्ध के बाद युद्ध का वर्णन करने वाली डायरियों और पत्रों का संग्रह किया जाएगा। जैसी डायरी एन लिख रही थी, इसी तरीके की इस युद्ध के बाद जो भी लोग डायरी या पत्र लिख रहे हैं उन सभी को एकत्र किया जाएगा। यह सुनते ही हर कोई मेरी डायरी को पाने के लिए उत्सुक था। एन सोचती है दस साल बाद जब लोगों को पता चलेगा कि हम किस प्रकार अज्ञातवास में जी रहे थे, शायद लोग चकित रह जाएंगे। हवाई हमले के समय औरतें बुरी तरह से डर जाती थी। जब ब्रिटिश लड़ाकू जहाज 555 टन गोला बारूद बरसाते थे तो हमारे घर घास की पत्तियों की तरह कांप जाते थे। हमारे घरों में अनेक अजीब तरह की महामारियां फैल रही थी। तो अब ये था, अब अज्ञातवास आसान नहीं होता। एक तो अकेलापन, अंधेरा, सभी रह रहे थे और उस पर युद्ध भी चल रहा था। युद्धों में जो गोला बारूद गिराया जाता था उसका जो वाइब्रेशन होता था उससे इन लोगों के घर हिल जाया करते थे बुरी तरीके से, जैसे एक पत्ता कांपता है ना हवा में, उस तरीके से इनके घर कांपते थे। और अब चूंकि अंधेरे में है, अंधेरे में रहना पड़ रहा है, तो इससे घरों में तरह तरह की बीमारियां भी फैल रही थी। भाई सनलाइट पड़ना नहीं है, जब सनलाइट नहीं पड़ेगा तो जाहिर सी बात है मॉइस्चर से तमाम तरह की महामारियां फैलती हैं। तो वो महामारियां इन लोगों के घरों में, अज्ञातवास में जो लोग रह रहे थे उनके घरों में फैलना शुरू हो चुका था। चोरी चकारी की घटनाएं लगातार बढ़ रही थीं। डच लोगों ने अंगूठी पहनने का रिवाज खत्म हो गया था। आठ दस वर्ष के छोटे बच्चे घरों की खिड़कियां तोड़कर घरों में घुस जाते थे। उनको जो चीज हाथ लगती थी उसे चुरा ले जाते थे। अगर आप अपने घर में पांच मिनट के लिए बाहर चले जाएं तो आपका घर पूरी तरह से साफ हो चुका होता था। अब क्या, जो लोग अज्ञातवास में छुपे हैं, माना नाजी उनके बारे में नहीं जानते, लेकिन जो आस पास आस पास के जो लोग होते हैं वो तो जानते ही, समझ ही जाते हैं भाई यहाँ कोई ना कोई रह रहा है। तो इसी तरीके से क्या होता था, चोरियां बढ़ने लगी थी, क्योंकि चोरी बढ़ेंगी आप इनकी रिपोर्ट तो कहीं करा नहीं सकते ना, आप इसका विरोध कर पाएंगे। तो अब इसी कारण जब डर नहीं हो तो वो चीज़ बढ़ने लगती है, तो इसलिए चोरियां बढ़ने लगी थी। कांच की खिड़कियां तोड़कर लोग अंदर घुस आते थे, सामान ले आते। अगर आप थोड़ी देर के लिए अपने घर से गायब हुए तो फटाफट सब कुछ चोरी हो जाया करता था। गली नुक्कड़ों पर बिजली से चलने वाली ये घड़ियां चोरी हो जाती थी तथा सार्वजनिक टेलीफोनों और उनके पुर्जे अचानक गायब हो जाते। मतलब अब जो सार्वजनिक चीजें लगी थी वो भी अब गायब होने लगी थी। घरों की बात नहीं, जो सार्वजनिक तौर पर सब जनता लोगों की मदद के लिए लगा था, जैसे आप पब्लिक बूथ बोलते हैं, घड़ियां बोलते हैं, वो सभी चीजें गायब हो रही थी। घर में बच्चे बीमार थे और भूख से बेहाल थे। सब लोग फटे पुराने कपड़े पहनते थे तथा फटे जूतों को पहनकर काम चला रहे थे। बिल्कुल जीवन दूभर हो गया। तो अब जो लोग अज्ञातवास में रह रहे थे, छोटे छोटे बच्चे, उनके कपड़े फटने लगे थे, अब वो बढ़ रहे थे, ठीक है भाई, अज्ञातवास में रह रहे हैं कि दो दो चार चार साल रह रहे हैं, तो अब वो बढ़ रहे हैं और बढ़ने के कारण क्या हो रहा है, उनका कपड़े छोटे हो रहे हैं, फट जा रहे हैं, जूते भी फट रहे हैं। तो अब ये बुरी तरीके से ये लोग इस तरीके से रह रहे थे।
मंगलवार 11 अप्रैल सन 1944। अब कहाँ पे आ गए हम? 11 अप्रैल 1944 के दिन लिखी डायरी में एन लिखती हैं कि शनिवार के कोई दो बजे थे, गोलाबारी शुरू हो गई। सैटरडे का दिन था और बम्बार्डिंग शुरू हो चुकी थी। मशीन गने आग बरसा रही थी। रविवार के दिन पीटर और मैं दूसरी मंजिल पे सटे बैठे थे। अब ये लोग सब डर रहे थे, इतनी तरीके गने चल रही थी, बम गिराए जा रहे थे, तो डरे थे। पीटर और एन जो है वो दूसरी मंजिल पे गए और एक दूसरे से सट के बैठ गए थे अपने डर को छू मिटाने के लिए। हम छः बजे ऊपर गए और सवा सात बजे तक एक दूसरे से सटकर बैठे रहे क्योंकि कुशन बहुत छोटा था। एक ही उससे बैठे हुए थे क्योंकि जो इस कुशन पे वो लोग बैठे हुए थे कुशन बहुत छोटा था, इसलिए सटकर बैठे हुए थे। रेडियो पर बहुत ही खूबसूरत भोजाई संगीत बज रहा था। मुझे रात को बजने वाला राग बहुत भाता है। यह संगीत मेरी आत्मा की गहराइयों में उतरता आ चला जा रहा था। अब क्या है, रात में जो संगीत बजता है वो एन को बहुत प्रसन्न जो है खुश करता था, तो वो संगीत को सुनकर वो बहुत इंजॉय करती थी जिस समय ये दोनों वहाँ पर बैठे थे और वो संगीत बज रहा था। चूँकि हम मिस्टर डसेल के कुशन के ऊपर ऊपर ले गए थे और इसी बात को लेकर मिस्टर डसेल नाराज़ हो गए थे। अब जिस कुशन पे वो लोग बैठे थे वो मिस्टर डसेल का कुशन था, इसलिए हम जल्दी से भागकर नीचे उतर आए थे। हमने मिस्टर डसेल के कुशन में कुछ ब्रश डाल दिए थे। हम ये अंदाज़ा लगा रहे थे कि मिस्टर डसेल इस पर बैठेंगे और खूब हंसेंगे, परंतु मिस्टर डसेल ने अपने कमरे में जाकर बैठ गए और फिर हमने कुशन में डाले ब्रशों को बाहर निकाला। इस छोटे से प्रहसन पर हंसते हंसते हमारा बुरा हाल हो गया। तो जो कुशन लेकर आए थे उसमें कुछ ब्रशेस डाल दी थी इन्होंने। उन्होंने सोचा कि मिस्टर डसेल जब इसमें बैठेंगे तो उन्हें बड़ा मज़ा आएगा, लेकिन जब कुशन गायब होने से मिस्टर डसेल गुस्सा गए थे तो इन लोगों ने क्या किया, धीरे से उस डाले हुए ब्रशेस को निकाल लिया। तो अब जो चीज़ नहीं हुई थी उस सारी चीज़ों को सोचकर हंस रहे थे और जितना वाकया हुआ था उस पर भी ये सब हंस रहे थे। सब में मतलब पीटर और एन। लेकिन जल्द ही ये हंसी मजाक डर में तब्दील हो गई, मतलब सब हंस रहे थे तुरंत ही। जब ये अंदाज़ा लगाया कि पुलिस के आने की आशंका है, अब उन्हें ये लगा कि पुलिस आने वाली है, ये सारी हंसी मजाक कहीं गायब हो गया था। सभी लोग इस बात को लेकर नीचे नीचे चले गए थे और औरतें डर से सहमी हुई थी। फिर बत्तियां बुझा दी गई थी। रात जब सभी मर्द एक बार फिर नीचे गोदाम में गए तो सेंध मार अपना काम में लगे हुए थे। मर्दों को देखकर वे भाग गए। उनका ये प्रयास निष्फल कर दिया गया। यह घटना अपने आप में एक बड़ी मुसीबत थी। तो अब क्या हुआ, ये हुआ उन लोगों को पता चला कि पुलिस आने वाली है, तो अब ये डर था, तो सभी ऑफिस के गोडाउन में जाने लगे कि सभी जितनी औरतें थी डरी थी पहले जा चुकी, मर्द भी आकर जो है वहाँ चले गए। जब कोई नहीं बचा तो सेंध मार आ गए कि भाई सेंध लगा के वहाँ चोरी करने के लिए, लेकिन जैसे ही आवाज़ हुई तो सभी आदमी ऊपर आ गए, उनको देखकर सेंधमार वगैरह भाग गए थे।
तेरह जून, दिन मंगलवार 1944। अब कब की बात हो गई? थर्टींथ जून 1944, दिन है ट्यूसडे। की चिट्ठी में एन किकी को बताती हैं कि अब यह पंद्रह वर्ष की हो गई। तो उस दिन क्या था, एन का बर्थडे था, वो पंद्रह साल की हो गई थी। इस जन्मदिन पर सभी ने मुझे उपहार दिए थे। अब दुश्मन देशों के एक दूसरे पर हमले तेज हो गए थे। बेहद खराब मौसम है, लगातार वर्षा, तेज हवाएं और समुद्र अपने ऊपर उफान था। तो कहने का मतलब क्या, जन्मदिन उनका हो गया, सबने उनको बहुत सारे गिफ्ट दिए, अब मौसम बदल रहा था। <coughs> सॉरी, अब क्या खराब मौसम था, बहुत तेज हवा थी, बारिश हो रही थी, समुद्र भी बहुत उफान पर था, बहुत तेज तेज लहरें उठ रही थी उसमें। चर्चिल तथा अन्य अधिकारी उन गांवों का दौरा कर रहे थे जिन पर ब्रिटिश सैनिकों ने कब्जा कर लिया था, बाद में मुक्त कर दिया था। तो चर्चिल कहाँ पे हैं, दौरा कर रहे थे जिनके जिन गांवों पर ब्रिटिश ने कब्जा किया था और बाद में उन गांवों को छोड़ दिया था। चर्चिल एक जन्मदान जन्मजात बहादुर थे। वो टॉर्पीड नाव में थे, टॉर्पीडो नाव में थे। इसी टॉर्पीड नाव के माध्यम से तटों पर गोलाबारी भी की जाती थी। अगर ब्रिटिश ने जर्मनी के साथ संधि कर ली होती तो हॉलैंड और उनके पड़ोसी देशों के हालत खराब हो जाते। हॉलैंड जर्मनी हॉलैंड जर्मनी एक बन चुका होता और इस प्रकार उसका अंत भी हो चुका होता। तब उन्होंने बोला कि ब्रिटिश ने अगर क्या नाम है किससे संधि, जर्मनी संधि कर ली होती तो हॉलैंड भी एक जर्मनी बन गया होता। शुक्र है कि नहीं हुई संधि और हॉलैंड हॉलैंड बचा हुआ है। एन अपनी निजी बात को सार्वजनिक करते हुए किकी को कहती हैं। अब इन्होंने अपनी कुछ पर्सनल बात यहाँ पर लिखी है। एन ने क्या लिखा है कि यह सच है कि पीटर मुझे प्यार करता है, गर्लफ्रेंड की तरह नहीं बल्कि एक दोस्त की तरह। उसका स्नेह दिन पर दिन बढ़ता ही जा रहा है, लेकिन कोई रहस्यमयी ताकत हम दोनों को पीछे की तरफ खींचती है। मैं नहीं जानती वो कौन सी शक्ति है। एन पीटर से प्रेम में दीवानी है। वह स्वयं कहती है, अगर मैं उसके कमरे में एक दो दिन के लिए ना जा पाऊं तो मेरी बुरी हालत हो जाती है, मैं उसके लिए तड़पने लगती हूँ। तो अब क्या है, इस अज्ञातवास में प्रेम भी है, जैसे बताया गया था स्टार्टिंग में, तो ये प्रेम पनप रहा था एन और पीटर के बीच में। दोनों एक दूसरे से ना मिले ना देखें तो वो तड़पने लगते थे। पीटर एक सच्चा, अच्छा और ईमानदार लड़का है, लेकिन वह मुझे कई तरह से निराश करता है। वह शांतिप्रिय, सहज, सरल, सहनशील एवं आत्मीय व्यक्ति है। यानी कि जिसको हम बोलते हैं ना बहुत ही काम कूल होता है ना, उस प्रोटेक्टिव जो लोग होते हैं जिनके नेचर में, उस तरीके का वो लड़का था। उसका ए, उसका एक मिशन था कि वह उन सभी इल्ज़ामों को गलत साबित कर सके जो उसके ऊपर लगे थे।
उसके मन में मेरे प्रति जो बात थी वह कहना चाहता था, परंतु पता नहीं क्यों वह इसे अभिव्यक्त नहीं करना चाहता था। हम दोनों अपने अतीत, वर्तमान और भविष्य की बातें किया करते थे, परंतु वह चीज़ यानी कि प्रेम जो हम दोनों के मन में थी उसकी बात कभी नहीं किया करते थे। तो इन्होंने बताया कि प्यार हम दोनों के बीच में था, हम दोनों एक दूसरे से बहुत घंटों घंटों बात किया करते थे, सारे टॉपिक्स पर बात किया करते थे, लेकिन प्यार जो था, जो हम दोनों के मन में था, ये दोनों हमने एक दूसरे से नहीं बताया, ना ही हम व्यक्त किया करते थे। बात हर चीज़ पर होती थी। तो ये अभिव्यक्त करने वाला जो काम था वो उन लोगों के बीच नहीं हुआ था, जिसे हम प्रपोज करना बोलते हैं, वो चीज़ नहीं हुई थी। अपने प्रकृति प्रेम के बारे में एन कहती हैं कि वह प्रकृति को निहारा करती थी। अब सिर्फ उसको नेचर बहुत अच्छा लगता था। नेचर चीज जो होता है ना, आप पेड़, पहाड़, पौधे, आकाश, खुला आसमान, तितलियां, ये सब चीज़ें जो भगवान ने हमें बना कर दी हैं, इन सब चीज़ों से उन्हें बहुत प्यार था। वह प्रकृति को निहारना चाहती हैं और यही सोचकर उन स्मृतियों में खो जाती हैं। अब चूंकि वह अज्ञातवास में हैं तो प्रकृति का तो दर्शन नहीं कर सकती, तो उनकी यादों में कैसे खोती हैं वो। जब नील नीला आकाश, पक्षियों के चहचहाने की आवाज़ें, चांदनी रात और खिली कलियां उस पर जादू सा कर देती थी। अब ये सभी चीजें बीते जमाने की हो गई हैं। वह आगे कहती हैं, आसमान, बादलों, चांद और तारों की तरफ देखना मुझे शांति और आशा की भावना से सराबोर कर देता है। तो जो उनका प्यार था प्रकृति को लेकर, वो बताती हैं कि ये सारी चीज़ें उनको बहुत अच्छी लगती हैं, लेकिन अब ये बीते ज़माने की बात है क्योंकि हम उसको अभी महसूस नहीं कर पा रहे हैं। और ये सारी चीज़ें जब वो महसूस किया करती थी तो वो बिल्कुल इन सब चीज़ों को महसूस करते हुए पागल सी हो जाया करती थी। उसके दिमाग में कुछ इस प्रकार के प्रश्न उठते हैं जो उसे लगातार परेशान करते थे, जैसे पुरुषों का औरत पर शुरू से शासन करना। अब बच्ची थी वो, बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जिनका आंसर नहीं मिलता, तो ये क्वेश्चंस किस तरीके से उसके दिमाग में घूमा करते थे, अब यहाँ पर वो हमें उनके बारे में बता रही है कि औरतों के ऊपर हमेशा आदमियों का आधिपत्य रहना, ये बात उन्हें बहुत खला करती थी। सौभाग्य से शिक्षा, काम और प्रगति ने औरतों की आंखें खोल दी हैं। तो जैसे जैसे डेवलपमेंट हुआ औरतें भी समझदार हो गई हैं। अब कई देशों में उन्हें बराबरी का दर्जा दिया जाता है। आधुनिक महिलाएं अब स्वतंत्र होना चाहती हैं। वह चाहती हैं कि महिलाओं का पूरा सम्मान होना चाहिए। वह पुरुष की मानसिकता के बारे में कहती हैं कि सैनिकों और युद्धों के वीरों का सम्मान किया जाता है, उन्हें अलंकृत किया जाता है, उन्हें अमर बना डालने तक का शौर्य प्रदान किया जाता है, शहीदों की पूजा भी पूजा भी जाता है। लेकिन कितने लोग ऐसे हैं जो औरतों को भी सैनिक का दर्जा देते हैं। तो अब यहाँ पर उन्होंने क्या बताया कि आप सैनिकों को बहुत सारा सम्मान देते हैं, मगर औरतें भी तो दिन पर दिन युद्ध लड़ती हैं, उनको वो सम्मान क्यों नहीं दिया जाता।
लेखक श्री पॉल दे क्विफ की मौत के खिलाफ मनुष्य एक पुस्तक मनुष्य एक पुस्तक में जिक्र करते हुए वे कहती हैं कि आमतौर पर युद्ध में लड़ने वाले वीर सैनिक जितनी तकलीफ, पीड़ा, दर्द, बीमारी और यंत्रणा उठाते हैं, उससे कहीं अधिक दर्द वे औरतें उठाती हैं जो बच्चे को जन्म देती हैं। जब बच्चा जनने के बाद औरत के शरीर का आकर्षण कम हो जाता है तो उन्हें उनके हाल पर छोड़ दिया जाता है। लोग शायद ये भूल जाते हैं कि औरत ही मानव जाति का की निरंतरता बनाए रखती है। तो अब यहाँ पर ये क्या बताती हैं कि हम सैनिकों को बहुत तरीके का सम्मान देते हैं, माना कि सैनिकों को बहुत तरह की तकलीफें होती हैं, दर्द होती हैं, लेकिन उससे कहीं ज़्यादा दर्द होता है जब एक औरत बच्चे को जन्म देती है। तो जब वो बच्चे को जन्म देने के बाद उसका शारीरिक सौंदर्य खत्म हो जाता है तो आदमी उससे विमुख हो जाता है, उसकी तरफ उसको अट्रैक्शन नहीं रह जाता, प्यार नहीं रह जाता। तो ऐसा क्यों होता है, इनके अंदर ये क्वेश्चन भी था। वह लगातार संघर्ष करती हैं, शायद इतना संघर्ष सारे सिपाही मिलकर भी नहीं करते। तो वो औरतों के लिए बोलती हैं कि वो इतना सब कुछ सहती हैं, इतना दर्द सहती हैं और पूरे हर समय वो अपने परिवार के लिए लगी रहती, संघर्ष करती हैं, लेकिन इतना संघर्ष तो सिपाही भी नहीं करते जितना औरतें करती हैं। वह अंत में कहती हैं कि मैं कदापि ये नहीं चाहती कि औरतें बच्चे जनना बंद कर दें, परंतु मैं उन लोगों के खिलाफ हूँ हूँ जो समाज में औरतों के सौंदर्यमयी योगदान को महान नहीं मानते। वह आशा के साथ अपने कथन को समाप्त करती हैं कि अगली सदी में औरतें ज़्यादा सम्मान और सराहना की हकदार बनेंगी। तो वो कहती हैं आखिर में अपनी जब अब डायरी को जहाँ पे आखिरी तक उनको लिखी गई है वहाँ तक कि हम ये नहीं चाहते कि औरतें जो हैं बच्चे जनना यानी पैदा करना बंद कर दें। उनका यहाँ तात्पर्य है कि वो करें, लेकिन इस जो सुंदर योगदान है समाज के लिए, संसार के लिए, उसको सराहाएं, समझें, लो, लोग उस चीज़ को समझें। ये नहीं कि उसकी वजह से अगर उनका सौंदर्य खो जाता है तो उनको नकारना, उनको न, एकदम पूरी तरीके से अपनी नज़रों से उतार देना, ऐसे काम करें। तो ये एन की डायरी के जो मेन मेन चीज़ें थी वो हमने आपको यहाँ पर समझाई। अब उसी पार्ट से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस को हम देखते हैं। क्या है प्रश्न एक, युद्ध के दौरान शहरों का माहौल कैसा हो गया था, सविस्तार लिखें। तो जब ये युद्ध चल रहा था, द्वितीय विश्व युद्ध, तो उस समय शहरों का सबका माहौल कैसा हो गया था, ये हमें एन की डायरी के हिसाब से लिखना है। एन फ्रैंक लिखती हैं कि युद्ध का नज़ारा फायदा, नाजायज फायदा डचों ने सबसे ज्यादा उठाया। जो लोग अपनी मोटरसाइकिलें या कारें खड़ी करके बाजार में खरीदारी करते थे, उनकी गाड़ियां चुरा ली जाती थी। चोरी इतनी अधिक बढ़ गई थी कि लोग अंगूठी तक पहनना छोड़ चुके थे। आठ दस वर्ष का बच्चा भी खिड़की तोड़कर घर में रखा सामान उठा ले जाता था। लोग पांच मिनट के लिए भी अपना घर नहीं छोड़ सकते थे, क्योंकि इतनी देर में तो उनका सारा घर लूट लिया जाता था।
चोरी हुए सामान के बारे में आए दिन विज्ञापन छपते कि जो यह सामान लौटाएगा उसे इनाम मिलेगा। गलियों और नुक्कड़ों पर लगी बिजली से चलने वाली घड़ियां, हाँ, घड़ियां तक लोग उतार कर ले जाते थे। सार्वजनिक टेलीफोन का कोई भी पुर्जा लोगों में नहीं छोड़ा जाता था। तो क्या हो गया था कि लोग अगर, भाई जाहिर सी बात है, हम भी अगर शॉप पे जाते हैं तो पहले अपनी गाड़ी खड़ी करेंगे, चले जाएंगे। तो वो क्या होता, इतना ज़्यादा माहौल हो गया था खराब कि लोग अपनी अगर गाड़ियां खड़ी करके जाते थे, गए सामान खरीदने तो देखा लौट के आए उनकी गाड़ियां गायब। लोगों ने अंगूठियां पहनना बंद कर दिया था कि भाई उनको चाकू छुरा दिखा के उनकी अंगूठियां उतार दी जाती थी, तो अंगूठियां बंद नहीं कर, घर आप पाँच मिनट के लिए नहीं छोड़ सकते थे, घर छोड़ा नहीं कि सामान सारा पूरा घर साफ हो जाता था आपका। खिड़कियों के कांच तोड़ तोड़ के लोग सामान उठा ले जाते थे। मतलब बहुत ही बुरी हालात हो चुके थे युद्ध के समय। प्रश्न संख्या दो है, 19 मार्च 1943 की चिट्ठी में एन ने गिल्डर मुद्रा के बारे में क्या बताया है, इससे क्या परेशानी आ गई थी? तो गिल्डर, हजार गिल्डर का जो नोट बंद कर दिया गया था उससे रिलेटेड क्या परेशानी हुई थी और आप जो कुछ भी जानते हैं वो आपको यहाँ पर लिखना है, क्या हुआ था। एन बताती है हजार गिल्डर के नोट अवैध मुद्रा घोषित कर दी गई किए जा रहे थे। यह ब्लैक मार्केट का धंधा करने वालों और उन जैसे लोगों के लिए बहुत बड़ा झटका था। मतलब जो ब्लैक मार्केटिंग करते थे, जाहिर सी बात है वो होल्ड मनी लेंगे तो बड़ा नोट लेने की ही कोशिश करेंगे, तो उन लोगों के लिए ये बहुत ही दुखदाई चीज थी। उससे बड़ा संकट उन लोगों का था जो या तो भूमिगत है या जो अपने धन का हिसाब किताब नहीं दे सकते। और लोगों को दिक्कत थी जो अंडरग्राउंड थे या जिनके पास इतना बेइंतहा पैसा था कि जो जिन्होंने अपने सारे पैसे को छिपा के रखा था, हिसाब किताब था ही नहीं कि कितना पैसा है। हजार गिल्डर का नोट बदलवाने के लिए आप इस स्थिति में हो कि नोट आपके पास आया कैसे और उसका सबूत भी देना होगा। अगर आप हजार गिल्डर का नोट बदलवाने जा रहे हो, जैसे अवैध घोषित हुआ, तो अब क्या है, अब आप वो नोट बैंक में दीजिए, आपको उसकी जगह दूसरा पैसा मिल जाएगा। तो अब आपको ये देना पड़ता था कि इतना बड़ा नोट आपके पास आया कैसे, इसका आपको प्रूफ भी देना पड़ता था। ये भी एक मुसीबत थी। इन्हें कर अदा करने के लिए उपयोग में लाया जा सकता, यानी कि जब आप टैक्स दें तब इन्हें आप दे सकते थे। लेकिन अगले हफ्ते तक ही 500 गिल्डर के नोट भी तभी बेकार हो जाएंगे। मतलब हजार गिल्डर अभी अवैध घोषित किया और अगले हफ्ते तक 500 गिल्डर का नोट भी बंद होने वाला था। गेड एंड कंपनी के पास अभी हजार गिल्डर के कुछ नोट बाकी थे जिनका कोई हिसाब किताब नहीं था। इन्हें कंपनी में आगामी वर्षों के लिए अनुमानित कर अदायगी में निपटाया दिया गया। यानी कि अब जो कंपनी के पास जो नोट थे, अब लोग परेशान थे भी क्या किया जाए, उनका कोई हिसाब नहीं था कि हमारे पास नोट आया कैसे। तो उन्होंने क्या किया, कंपनी के आगे आने वाले कुछ सालों का कर उन नोटों से चुका दिया।
प्रश्न संख्या तीन है, एन को यह डायरी लिखने की जरूरत क्यों महसूस हुई, इस डायरी के द्वारा वह क्या कहना चाहती है? भाई एन अज्ञातवास में थी तो उन्हें ये डायरी लिखने की जरूरत क्यों महसूस हुई और इस डायरी के माध्यम से उन्होंने हमें क्या बताने की कोशिश करी है। एन चाहती थी कि लोग नाजियों के अत्याचारों के बारे में विस्तार से जानें। भाई वो नाजियों का ही प्रकोप झेल रही थी जो उन्होंने अज्ञातवास दिया था। कही हुई या सुनी हुई बातों का प्रभाव ज्यादा नहीं पड़ता, यह प्रभाव स्थायी भी नहीं होता, इसलिए उसने इन बातों को लिखने का मन बनाया ताकि लोग पढ़ें, सच को जानें और उससे प्रभावित हों। वह लिखित वह लिखित है, लिखती हैं कि मैं सही बात बता रही हूं कि युद्ध के 10 साल बाद लोग इससे कितना चकित होंगे जब उन्हें पता चलेगा कि यहूदियों को अज्ञातवास में क्यों जाना पड़ा, यहूदियों पर कितने जुर्म हुए, ये सब बातें बताने के लिए ही एन ने डायरी लिखी। तो अब एन डायरी क्यों लिख रही थी कि यहूदियों पर किस तरीके से नाजियों द्वारा अत्याचार ढाए गए, उन्हें क्यों जाना पड़ा, उन्हें कैसा जब जीवन व्यतीत करना पड़ा, जब वो क्या कहते हैं यातना गृह में गए तो उन्हें कितनी तकलीफें हुई, वो जब उससे छिपे हुए अज्ञातवास में थे तो उन्हें कैसी, यही सब चीजें सारी दुनिया जान सके, इसलिए एन ने ये डायरी लिखी। क्योंकि कहीं सुनी बातें हम आज सुनेंगे, चार दिन बाद भूल जाएंगे, लेकिन लिखी हुई बातें बहुत लंबी होती हैं, आप हमेशा ताउम्र याद रखेंगे। तो इसीलिए एन ने ये ध्यान रखकर डायरी को लिखना मुनासिब समझा। प्रश्न संख्या चार है, क्या दिया है यहाँ पर? संवाद योजना की दृष्टि से यह डायरी सर्वथा सफल एवं सार्थक रही, सिद्ध कीजिए। तो यहाँ पर क्या चीज है? संवाद योजना, हम जो बात करते हैं, ठीक है, तो इस उससे ये डायरी एकदम सही थी, हमें ये चीज यहाँ सिद्ध करनी, तो इसके लिए हमें कुछ संवादों को यहाँ पर लिखना पड़ेगा। तो देखिए इसको कैसे लिखेंगे। यद्यपि डायरी में संवाद योजना नहीं होती, लेखक या लेखिका केवल आत्मपरक शैली में ही घटनाओं के क्रम के वर्णन करते हैं, लेकिन एन की इस डायरी में संवाद योजना अनूठी है। अब क्या होती है जब हम डायरी लिखते हैं, देखिए डायरी तो पहली चीज ये होती है कि हमारी पर्सनल होती है, हम उसे सार्वजनिक कर, नहीं करते क्योंकि हम किसी को पढ़ाना नहीं चाहते, तो उसमें किसी तरीके की संवाद योजना है। संवाद योजना का मतलब होता है कि हम जो बात कर रहे हैं उस तरीके से नहीं लिखेंगे, हमने क्या महसूस किया हम इस तरीके से लिखते हैं। लेकिन एन की डायरी में संवाद योजना है और बहुत ही अच्छे तरीके से इसे लिखा भी गया है। 9 मार्च 1943 की चिट्ठी में उसने संवाद योजना के प्रयोग किए हैं, जब हिटलर घायल सैनिक से बातचीत कर रहे थे और हाल चाल जान रहे थे। सॉरी नौ नहीं, ये है उन्नीस, उन्नीस मार्च उन्नीस सौ तिरालीस की चिट्ठी में उन्होंने लिखा था हाल चाल जान रहे हैं, यानी कि हिटलर जो है वो किससे बात कर रहे थे? अपने घायल सैनिकों से।
संवाद योजना के प्रयोग में किए जाने पर प्रस्तुत है। इस संवाद योजना के एक उदाहरण उदाहरण है, मेरा नाम हेनरिक शाम्पेल है। यानी कि अब यहाँ पर किसके बारे में बात हो रही है, हिटलर बात कर रहा है और जो घायल सैनिक है। जिस संवाद को एन ने रेडियो पर सुना था उसे यहाँ पर लिखा है। तो अब मरीज क्या बोल रहा है, मेरा नाम हेनरिक शापेल है। इस प्रकार इस डायरी के संक्षिप्त संयोजना स्वाभाविक एवं सर्वथा सार्थक बन गई है। आप कहाँ जख्मी हुए थे? इस नालीग्रात के पास में। किस किस्म का घाव है यह? दोनों पांव बर्फ की वजह से गल गए हैं और बाएं बाजू की हड्डी टूट गई है। इस प्रकार इस डायरी में संक्षिप्त संवाद योजना स्वाभाविक एवं सार्थक बन पड़ती है। तो अब यहाँ पर ये जो डायरी हमारे सामने रखी गई है, जो कुछ अंश यहाँ प्रस्तुत किए गए हैं, हम यहाँ देख रहे हैं कि उसने ये बात ऐसे अच्छे तरीके से लिखी है कि हमको ये लग नहीं रहा है कि ये डायरी में नहीं, हम कोई संवाद पढ़ रहे हैं, संवाद लेखन पढ़ रहे हैं, ऐसा हमें नहीं लगा। तो ये यहाँ पर बहुत ही अच्छे से इन्होंने प्रस्तुत किया है। तो यहाँ पर ये पार्ट हमने अच्छे से एक्सप्लेन किया आपको, इसके कुछ क्वेश्चन आंसर्स भी बताए। जबकि इस चैप्टर का डिटेल एक्सप्लेनेशन और एनसीईआरटी सोल्यूशन हम पहले करा चुके हैं, तो उन्हें आप ज़रूर से ज़रूर पढ़िएगा। तो ये वन शॉट जो रिविजन हम लोग करा रहे हैं ये सिर्फ हिंदी में ही अवेलेबल नहीं है, सभी सब्जेक्ट में आपके लिए अवेलेबल है। तो ये आपको कैसे मिलेंगे, इसके लिए आपको आना होगा हमारे चैनल magnet brains dot com पे। जब आप यहाँ पर आएंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर one shot revision है, आप इसे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने one shot revision जिन भी क्लासेस में कराया जा रहा है वो आपके सामने होंगे, नाइन, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ। तो अब आप यहाँ पर क्या करेंगे, आपको अपनी क्लास सेलेक्ट करनी है। आपकी क्लास है ट्वेल्थ, तो सबसे पहले आप इसे सेलेक्ट करेंगे जहां वॉच now लिखा है। सेलेक्ट करते ही आपके सामने में ट्वेल्थ की पूरी प्लेलिस्ट आएगी। तो आप इसमें देखेंगे कि आपके सभी सब्जेक्ट जितने भी ट्वेल्थ में पढ़ाए जा रहे हैं वो सभी आपके सामने होंगे। आपको सिर्फ करना है जिस भी सब्जेक्ट का आपका एग्जाम है आप उसे सेलेक्ट करेंगे, हम्म, वो सब्जेक्ट सेलेक्ट करेंगे, उससे आपकी पूरी जितने भी चैप्टर हैं सभी सामने आएंगे। तो जो भी चैप्टर आपके एग्जाम में आ रहे हैं उन्हें क्लिक करिए, आपका वीडियो स्टार्ट होगा। वीडियो देखिए, अपने एग्जाम की अच्छे से प्रिपरेशन कीजिए, क्योंकि हम यहाँ बेइंतहा कोशिश करते हैं कि आपके सभी एग्जाम बहुत ही अच्छे से संपन्न हो। तो ये वीडियो देखने से आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। Thank you for watching, bye bye.